हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आइए बढ़िया होंगे। Welcome back to beauty tips by Babli. Friends, आज मैं बताऊंगी कि आप सिंपल से एलोवेरा जेल से अपनी स्किन को कैसे निखार सकते हैं, कैसे ग्लोइंग स्किन पा सकते हैं और इस बदलते मौसम में ये आपकी स्किन को कितनी अच्छी खूबसूरत तरीके से चमकदार बनाने वाला है। और इसे आप रोज़ाना लगाएंगे तो आपके चेहरे से dark spots, pigmentation, pimple, wrinkle सारी परेशानियां ख़त्म करेगा। और अगर आप इसे मेरे बताए अनुसार लगाएंगे तो मैं गारंटी देती हूँ आपकी स्किन चमकदार बनेगी, बेदाग बनेगी और बहुत सुंदर त्वचा बनेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत सादी और सिंपल छोटी सी वीडियो है, तो प्लीज़ पूरा देखिएगा। तो सबसे पहले लेना है आपको एलोवेरा जेल। यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक डेढ़ चम्मच एलोवेरा जेल। इसमें आप देख सकते हैं आपकी स्किन को मॉइस्चराइज भी करेगा, नरिशमेंट भी देगा, रिंकल भी दूर करेगा, झाइयाँ और दाग धब्बे और झुर्रियाँ इन सबको ख़त्म करेगा, डेड सेल्स को रिमूव करेगा। एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी होती हैं इसमें, त्वचा को साफ भी करता है और चेहरे से डार्क स्पॉट्स, पिगमेंटेशन, रिंकल्स वगैरह को भी हटाता है, डलनेस को भी ख़त्म करता है, त्वचा को मॉइस्चराइज भी करता है क्योंकि इसमें एंजाइम भी होते हैं, मिनरल्स भी होते हैं, विटामिन्स भी होते हैं, सैलिसिलिक एसिड भी होता है, अमीनो एसिड भी होता है, जो स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और स्किन की समस्या को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देख सकते हैं आप, मैंने लिया है यहाँ पर एक डेढ़ चम्मच एलोवेरा जेल। आप प्लांट का भी ले सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, आप प्लांट का भी ले सकते हैं, मार्केट का भी ले सकते हैं। फिर आपको लेना है थोड़ा सा कच्चा दूध। कच्चा दूध मैं इसमें ऐड करूँगी एक डेढ़ चम्मच, और कच्चा दूध आपकी स्किन को नरिशमेंट देगा, ड्राइनेस को ख़त्म करेगा, आपकी स्किन की गहराई से सफाई भी करेगा, दाग धब्बे हैं उन्हें भी ख़त्म करेगा, झुर्रियाँ हैं उन्हें भी ख़त्म करेगा, किसी प्रकार की झाइयाँ हैं, कालापन है उसे भी हटाने में हेल्प करेगा, क्योंकि इसमें लैक्टिक एसिड होता है, हाइड्रोक्साइड एसिड होता है, आयरन होता है, कैल्शियम होता है, जो स्किन पर से सारी समस्याओं को ख़त्म करने के लिए काफ़ी है और स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। स्किन को हेल्दी बनाने के लिए सारे तत्व बेहद ज़रूरी हैं। तो दोनों चीज़ों को मैं यहाँ पर देखिए खूबसूरत तरीके से मिक्स कर रही हूँ ताकि ये खूब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। थोड़ा सा टाइम लगता है एलोवेरा जेल को दूध के साथ मिक्स होने में, तो मैं यहाँ पर इसे खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड्स, ये इतनी अच्छी रेमेडी है, देखिए कितनी खूबसूरत रेमेडी हमारी बनकर तैयार होगी और ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं लगना और बनाने में भी आसान है और लगाने में तो और भी आसान है, वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगी आगे। बिल्कुल नेचुरल रेमेडी है, आपके दाग धब्बों का, झाइयों का, पिंपल का, पिंपल के दाग का, एंटी एजिंग के लक्षणों का, सब का खात्मा कर देगी जड़ से। तो उसके लिए आपको इसे अपने चेहरे पर लगाना होगा।
और कैसे लगाना है वो मैं अभी आपको वीडियो में आगे बताऊंगी, और कैसे और कब लगाना है उसका रिजल्ट भी मैं आपको अपने हाथ पर दिखाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको अपना चेहरा धोकर इसे लगाना है, या तो आप इसे रात में लगा सकते हैं एक नाइट क्रीम की तरह आप इसे यूज कर सकते हैं, या तो आप इसे लगाकर मसाज कर कर सो जाइए और सुबह चेहरा धो लीजिए। और अगर आप ऐसा नहीं करते तो ये आपको कंफर्टेबल नहीं हो रहा है महसूस, तो आप ऐसा करिएगा, आप इसे पैक की तरह लगाकर मसाज कर कर 15-20 मिनट छोड़कर अपने चेहरे को धोकर सो सकते हैं। तो आपको ये डेली लगानी है रेमेडी। तो आपको देखिए अपने चेहरे पर इसे लगाकर मसाज करनी है, कम से कम 2-3 मिनट तक खूब अच्छे से मसाज करिएगा और फिर दोबारा इसे अप्लाई करके इसे छोड़ देना है। अगर आप इसे पैक की तरह लगा रहे हैं तो आपको ऐसे ही करना है, 15-20 मिनट के लिए छोड़ देना है। ये आपके चेहरे से डेड सेल्स रिमूव करेगी, दाग धब्बों को, झाइयों को, कालेपन को हटाने में हेल्प करेगी। तो छोड़कर अपने चेहरे को 15-20 मिनट बाद धो लेना है नॉर्मल पानी से और आपको सो जाना है। और सुबह अपना चेहरा देखिएगा आप कितना अच्छा मिलेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप लगाकर सो जाइए, सुबह चेहरा धो लीजिए। और फ्रेंड्स, रात में लगाकर सोना, सुबह धोना ही ज़्यादा बेनिफिट देगा। अगर आप इसे रात में लगाते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और यहाँ पर आप रिजल्ट देख सकते हैं, मैंने रखा है इसे सिर्फ 10 मिनट हाथ पर और आप मेरे हाथ का कलर भी देख सकते हैं। ये रेमेडी आपका कलर भी फेयर करेगी, आपके डेड सेल्स रिमूव होंगे, कालापन ख़त्म होगा, तो चमक ऑटोमेटिकली आएगी आपके face पर, आपके चेहरे पर। दाग धब्बे और झाइयों का और पिंपल्स का तो रामबाण इलाज है एलोवेरा जेल। तो देख सकते हैं आप मेरे हाथ की स्किन गई है चमक, बेहद ग्लो है। आपका चेहरे पर भी ऐसे ही आएगा। आप इसे रोज़ाना लगाइएगा, नाइट में लगा कर सोएंगे तो ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। और अगर रात में नहीं लगा सकते तो दिन में भी आप लगा सकते हैं किसी भी टाइम। और लगाकर 20 मिनट छोड़कर अपना चेहरा धो लीजिएगा, मसाज करिएगा और फिर अपना चेहरा देखिएगा कितना सॉफ्ट बनेगा, ग्लोइंग बनेगा, बेदाग बनेगा। यहाँ पर भी रिजल्ट आप देख सकते हैं। एक मेरी ब्लैक स्किन है इधर वाले हाथ की, और इधर वाले हाथ की बिल्कुल निखरी हुई ग्लोइंग स्किन है, गोरी चिट्टी, बिल्कुल साफ स्किन है। फ्रेंड्स, ये सिंपल सी रेमेडी सिर्फ दो चीज़ों से बनी हुई, वो भी आपके घर में आपको मिलेंगी, तो कुछ भी नहीं लगना और कमाल कर देगी आपके चेहरे पर। इतना कमाल का ग्लो लाएगी, बेदाग बनाएगी, रंग को निखारेगी। ये हाथ देखिए मेरा कितना निखरा हुआ है और ये मेरा ब्लैक हाथ है। ये रिजल्ट आपके सामने है फ्रेंड्स। इस रेमेडी को रोज़ाना लगाइएगा। इसके बाद बस कोई साबुन या फेस वॉश नहीं लगाना है, आपको ये ध्यान रखना है। ये ऑल स्किन टाइप है, बिल्कुल परफेक्ट है, बिना केमिकल की नेचुरल सी रेमेडी है।
हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट एक हफ्ते में दिखाई दे जाएगा। बहुत असरदार है। मैं इसे खुद यूज करती हूँ, रात में लगाती हूँ इसे। बहुत बढ़िया रेमेडी है, इस्तेमाल ज़रूर करिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मेरी वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा। चैनल को, आपके अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। फिर आऊँगी आपके लिए अच्छी सी रेमेडी लेकर। Thank you for watching.